दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 12 जून 2023 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं और आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली अपडेट यहाँ पर देख सकते हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ आप सभी के लिए और खुशखबरी है आप लोगों के लिए कि जूनियर हाई स्कूलों की प्राइमरी भर्ती पर रोक लग गई है। यानी एडेड जो जूनियर हाई स्कूल है उनमें जो प्राइमरी की भर्तियां हैं उनमें रोक लगी है और ये खबर आप सबके लिए ज़रूरी है और अच्छी खबर है। अब मामला क्या है आपको बताता हूँ। आप लोगों ने देखा होगा पहली बार जूनियर एडेड विद्यालयों में शिक्षक भर्ती आई थी दो साल पहले, जिसमें अभी भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़नी है, एग्जाम के बाद आगे मामला ठप है। तो उसी तरीके से जूनियर एडेड हाई स्कूलों में प्राइमरी भर्ती भी आएगी। अब अभी तक ये भर्तियाँ मैनेजमेंट स्तर पर होती थी, तो पूरे प्रदेश भर में जो भी मैनेजर होते थे वो लोग यहाँ पर खूब भ्रष्टाचार करते थे, अपने हिसाब से शिक्षकों को रख लेते थे और यहाँ पर पेमेंट गवर्नमेंट देती थी और मैनेजर अच्छा खासा पैसा लेकर के इनको रख लेते थे। तो ये भर्ती पर जो है शासन ने रोक लगा दी, यानी मैनेजर अब भर्ती नहीं कर पाएगा। अब यहाँ पर जो भी भर्तियाँ होंगी वो सरकार करेगी, क्योंकि सरकार पेमेंट करती है तो सरकार भर्ती भी करेगी। तो उसी के बारे में यहाँ पर अपडेट है कि स्कूल प्रबंधकों की मनमानी पर शासन ने की सख्ती, एडेड जूनियर हाई स्कूलों में पहले से लगी है लोग रोक। एडेड जूनियर हाई स्कूलों में पहले से रोक लग गई थी, लेकिन अब प्राइमरी में रोक लग गई है। अब प्राइमरी भर्ती भी अब कहाँ से आएगी, तो सरकार के माध्यम से जो है ये सरकार करवाएगी। हो सकता है नया शिक्षा सेवा आयोग करवाए या फिर दूसरे किसी आयोग को जिम्मेदारी दी जा सके, वैसे नया आयोग ही करवाएगा। अब यहाँ पर देखो बताया गया कि प्रदेश भर के सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों से संबद्ध अनुदानित प्राइमरी विभाग में शिक्षकों की नियुक्ति पर रोक लगा दी गई है। शासन को शिकायत मिली थी कि इन स्कूलों के प्रबंधक अपने निजी स्वार्थ एवं सगे संबंधियों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से एडेड जूनियर हाई स्कूलों से संबद्ध अनुदानित प्राथमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों के सेवानिवृत्ति होने के कारण रिक्त हुए पदों पर नियम विरुद्ध तरीके से भर्ती की जा रही है। बेसिक शिक्षा निदेशक ने 15 मार्च को शासन को पत्र लिख करके इस प्रकार की भर्ती पर रोक लगाने का अनुरोध किया था, जिस पर शासन के विशेष सचिव ऋषिकेश दुबे ने 6 जून को नियुक्ति पर रोक लगाने का जो है आदेश जारी किया है। ठीक है, इसके बाद अपर शिक्षा निदेशक अनिल भूषण चतुर्वेदी की ओर से 8 जून को सभी मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशक और बेसिक शिक्षा अधिकारियों को भर्ती पर रोक लगाने संबंधी निर्देश दे दिए गए हैं। तो कुल मिलाकर के अब मैनेजर इन भर्तियों को नहीं कर पाएंगे, ये भर्ती सीधे तौर पर सरकार के हाथों में होगी। तीन हज़ार उनचास एडेड जूनियर हाई स्कूल प्रदेश में संचालित हैं और यहीं पर ये भर्तियां हों-, होंगी। ठीक है।
और बहुत से अभ्यर्थी इसको जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती समझ रहे हैं, तो ऐसी कन्फ्यूजन अपने मन में न रखें। एडेड जूनियर भर्ती जो वर्तमान में परीक्षा जिसकी हो चुकी है और उसकी सुनने में आ रहा है कि आगे प्रक्रिया जल्दी ही बढ़ेगी, वो भर्ती अलग है, लेकिन उन्हीं विद्यालयों में ये प्राइमरी भर्ती की यहाँ पर बात की जा रही है जिस पर रोक लगाई गई है। इसमें मैनेजर अब नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए नए आयोग को लेकर के भी अपडेट है कि 24 जुलाई से पहले नया आयोग संभव। यहाँ पर देख लेते हैं न्यूज़ को विस्तार से। तो यहाँ पर देखो बताया गया कि उच्च शिक्षा विभाग से लेकर के माध्यमिक, बेसिक, प्राविधिक, व्यावसायिक शिक्षा विभाग एवं अल्पसंख्यक कल्याण व वक्फ बोर्ड विभाग में शिक्षकों, प्राचार्यों, प्रधानाचार्यों के चयन के लिए प्रस्तावित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग 24 जुलाई से पहले अस्तित्व में आ सकता है। शासन ने 2 मई को 12 सदस्य समिति का गठन किया था। आयोग के अधिनियम 2019 में संशोधन करते हुए नया ड्राफ्ट तैयार करने के निर्देश दिए गए थे। सूत्रों के अनुसार जो जानकारी निकल के आई उसके अनुसार अंतिम रूप देते हुए अपने संसदीय शासन को भेज दिए। समाचार पत्रों के माध्यम से अपडेट निकल के आई थी। ठीक है, तो अब यहाँ पर आप लोग जानते होंगे कि उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को लेकर के मामला कोर्ट में क्या चल रहा है। 24 जुलाई को वहाँ पर सुनवाई होनी है। हाईकोर्ट काफ़ी सख्त है इस मामले को लेकर के, तो उसी के बारे में यहाँ पर अपडेट है कि 24 जुलाई से पहले यहाँ पर नया आयोग बन सकता है और इसका जो मुख्यालय प्रयागराज में बनाए जाने की तैयारी है। 24 जुलाई को ही तीन और जो लिखा महेंद्र सिंह एवं तीन अन्य की ओर से दायर याचिका की सुनवाई होनी है। तो इस वजह से सारी चीज़ें जो हैं ये निकल के आ रही हैं। वहीं पर अटल विद्यालयों में भी नए बोर्ड से भर्ती होगी, नए आयोग से भर्ती होगी। तो आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश में अटल आवासीय विद्यालय खोले जा रहे हैं। तो यहाँ पर भी देखिए बताया गया कि अटल आवासीय विद्यालय में शिक्षकों की बढ़ती जिम्मेदारी दी जा रही नए आयोग को। समिति ने संशोधन का जो प्रस्ताव शासन को भेजा उसमें अटल आवासीय विद्यालयों को शिक्षक भर्ती शामिल कर ली गई है। ठीक है, और इसके अलावा UPTET भी नया आयोग ही करवाएगा। तो UPTET पहले से ही शामिल है नए आयोग से। अब आज फिर समाचार पत्रों के माध्यम से अपडेट किया गया कि UPTET भी नया आयोग करवाएगा। इसके अलावा बहुत सारी जो भर्तियां हैं वो यूपी शिक्षा सेवा आयोग करवाएगा। ज़्यादातर एडेड विद्यालय जो भी हैं, चाहे वो इंटर कॉलेज हो, प्राइमरी हो या जो भी हो, वो सारी भर्तियाँ इसी से होंगी। और जो जीआईसी वगैरह हैं वो लोक सेवा आयोग के माध्यम से होंगी। यहाँ पर B.ED प्रवेश परीक्षा को लेकर के अपडेट है, काउंटडाउन शुरू हो चुका है, पूरी तैयारियां यहाँ पर की जा रही हैं। 15 जून को परीक्षा होने वाली B.ED एंट्रेंस एग्जाम की झांसी यूनिवर्सिटी इस बार करवा रही है। तो इस बार देखिए बताया गया है कि सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होगी B.ED प्रवेश परीक्षा। एक साथ 75 जिलों में इस परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। पौने पाँच लाख अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होंगे 15 जून को। एडमिट कार्ड वगैरह जारी कर दिएगा। आप लोग एडमिट कार्ड हमारी website government job centre dot com से डाउनलोड कर सकते हैं।
यहाँ पर देखिए अपडेट है कि यूपी के युवाओं के सपने, सपनों में रंग भरेंगे सैनिक स्कूल। प्रदेश में युवाओं के सपने को पूरा करने के लिए प्रदेश सरकार सैनिक स्कूल खोलने जा रही है। ये स्कूल हर मंडल मुख्यालय पर खोले जाएंगे, इसकी कवायद शुरू कर दी गई है। गाजीपुर स्थित एशिया के सबसे बड़े गांव गहमर की तो पहचान ही फौजियों के गांव के रूप में की जाती है। एक लाख बीस हज़ार आबादी वाले इस गांव में हर घर से कोई न कोई सेना या अर्धसैनिक बल में है। किसी किसी घर में तो ये तारतम्यता तीन पीढ़ियों से है। इसी तरह बस्ती के पचपस गांव को भी सैनिकों का गांव कहा जाता है। तो यहाँ पर बताया कि मौजूदा समय में उत्तर प्रदेश में चार सैनिक स्कूल हैं। इसमें अमेठी, झांसी, मैनपुरी रक्षा मंत्रालय द्वारा और लखनऊ का सैनिक स्कूल सरकार द्वारा संचालित है। तो आने वाले टाइम पर सभी मंडलों में सैनिक स्कूल खोले जाएंगे और यहाँ से जो है अभ्यर्थी अपने सपनों में रंग भरेंगे। यहाँ पर देखिए लोक सेवा आयोग के बारे में अपडेट है कि 10 साल में बता सका आयोग किस फॉन्ट में होगी परीक्षा। सचिवालय और अन्य विभागों में अपर निजी सचिव भर्ती के लिए 10 वर्षों से कोई विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। लोक सेवा आयोग की ओर से 10 वर्षों में सिर्फ ये जानी जानकारी अब तक अभ्यर्थियों को दी गई कि परीक्षा किस फॉन्ट में करवाई जाएगी, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कब परीक्षा होगी। यानी केवल 10 साल में आयोग केवल फॉन्ट ही बता पाया है, परीक्षा डेट वगैरह भी कुछ भी जारी नहीं की गई है। 10 साल से एपीएस की भर्तियां फंसी हुई हैं। एपीएस के 300 से अधिक पदों का नया अधियाचन भी लोक सेवा आयोग को मिल चुका है, लेकिन भर्ती का अता पता नहीं है। यूपी बोर्ड के अंक पत्र प्रमाण पत्र में अगर कोई त्रुटि है तो आज से सभी जिलों में कैंप लगा करके आप अपनी गलतियों को सुधरा सकते हैं। यानी कैंप लग रहे हैं सभी ज़िलों में, ज़्यादातर जो ज़िले का राजकीय विद्यालय वहाँ पर कैंप लग रहे हैं, ये या फिर उस ज़िले का जो मेन विद्यालय होता है जहाँ पर सारे काम होते हैं बोर्ड परीक्षा वगैरह वाले, तो वहाँ कैंप लग रहे हैं। कई सारे ज़िलों की लिस्ट हमने टेलीग्राम पर डाल दिया कि कहाँ पर किस विद्यालय में कैंप लगेगा। बाकी ये कैंप सभी ज़िलों में लगेंगे। अगर आपको अपने ज़िले की जानकारी नहीं मिल पाई है तो आप अपने ज़िले में जो भी विद्यालय, किसी भी विद्यालय पर जा कर के वहाँ से पूछ सकते हैं और अगर कोई मार्कशीट में अंक पत्र में त्रुटि है तो आप इसको सही करवा सकते हैं। मात्र पंद्रह दिन में ये सारी चीज़ें सही कर दी जाएंगी आपकी, आपको कहीं जाना वगैरह नहीं रहेगा, सब कुछ आपको विद्यालय से ही हो जाएगा जहाँ पर कैंप लगा होगा। शिक्षकों के ट्रांसफ़र को लेकर के अपडेट है कि ओटीपी नहीं आ रहा तो अपडेट कराएं मोबाइल नंबर। आप लोग जानते हैं परिषदीय विद्यालयों में इस समय जो है ट्रांसफ़र के लिए आवेदन चल रहे हैं, बहुत सारे शिक्षक ओटीपी के लिए परेशान हो रहे हैं। तो यहाँ पर बताया गया अगर ओटीपी नहीं आ रहा तो अपना मोबाइल नंबर अपडेट करवा सकते हैं। बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने इस संबंध में रविवार को बीएसए को आदेश जारी कर दिए हैं। ठीक है, यहाँ पर शिक्षक घंटों परेशान हो रहे हैं, ओटीपी नहीं आ रहा, तो अगर आपके पास भी समस्या है तो आप अपना मोबाइल नंबर अपडेट करवा सकते हैं। दोस्तों ये हो गई आज की सारी सूचनाएं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।